लगातार जी सरी कैसे छात्रों के भविश से खाने बाल करने का काम अगर किसी पाटी ने किया है तो भारती जन तक पाटी ने किया है हमारी मा अगया कि धर्में जी सिपा दे कि NTA को तुरंद बैन कर देना चाहिए उस पर एक सक्त कानूनी कारवाई करनी से ऐसा क्या उनकी मजबूरी है कि वो NTA को बचाने काम कर रहे है यूजी रिजल्ट का विवाद अभी ठंडा नहीं हुआ कि सिक्षा मंत्राले नी बुद्धिवार को UGC NET को रद्द करने का एलान कर दिया मामले की जाँ CBI को सौपी गई है UGC NET अब नए सिरिस से आयूजित कराया जाएगा सिक्षा मंत्राले नी ये फैसला ग्रह मंत्राले से परिक्षा में धानली के इंपुट मिलने के बाद लिया है हलाकि इसको लेकर चात्रों में रोश है इस बीच NSUI के अधियक्ष वरुम चौधरी ने क्या कुछ कहा सुनिये 24,06 आप देखेंगे कितने दिनों से इस तड़पती धूप में आप देखेंगे गर्मी में अपनी गुहार लगा रहा है साथ में अने स्वाई के साथ ही भी गुहार लगा रहे थे नयाई की और जिस तरीके से नेट का पेपर आज मैंने सुबा प्रेस के माद्यम से बोला था कि NTA को तुरंट बैन कर देना चाहिए मैं फिर वोई मांग करता हूँ कि NTA को तुरंट बैन कर देना चाहिए उस पर एक सक्त कानूनी करवाई करनी चाहिए साथ के साथ मेरी अब परदान मंत्री जी से गोहार है कि आपके सामने अब दो चीज़े है या तो आप 35 लाग चात्रों को युवाव को नयाए दे या अपने करप्ट शिक्षा मंत्राले को और जो NTA उसको बचाए क्या लगता अब दरमिंदर परदान जी बार बार NTA को बचाने का काम कर रहे है क्या उनकी मजबूरी है कि NTA को बचाने काम कर रहे है कहने-क पर्दान जी जो पेपर लीग की दांधली लिका यह जो वेपार शुरू करा NTA ने इसमें खुज शामिल है हमने 24 तारिकों तो संसद घिराव करा था उसमें नेट के जो हमारे विध्यारती थे उनको भी हम अपील करेंगे कि वह आए और साथ के साथ कल भी हम पदर्शन करेंगे 21 तारिक को देश बर की जो युनिवर्सिटीज है हमारी जो केंपसी हैं पूरे देश में लगबग हमने 300 केंपसी करें इडेंटिफाए उन 300 केंपसी में प्रोटेस्ट होगा और 24 तारिक को जो पहला दिन है संसद का जब वहां शपत ग्रेंड भी चलेगा नए संसद होगा उर्दीनम चात्य संसद घिराव करेंगे जिसमें हम नीट के चात्रों की नियागी गोहार लगाएंगे और नेट की जो धांदली हुई है और आप देखेंगे बहुत कोमन पैटन बन गया है जो एंटी है जो शिक्षा मंतरा ले एक पेपर ढंग से नहीं करा सकता तो उसकी क्रेडिबिल्टी भी इतना बड़ा सवाल खरा होता है अब देश के तमाम जो चात्र है आपको पता है देश में 60% युवा लोग हैं तो उनका कही न कहीं यह जितने भी अब एक्जाम सो रहे हैं उसको धांदली को देखते हुआ उनका मनोबल तूट रहा है तो इस देश के युवाओं के चात्रों के मनोबल को तूटने नहीं देना चाहिए सरकार को इससे पहले नीट यूजी एक्जाम रिजल्ट में धांदली को लेकर विवाज शुरू हुआ था जो अभी तक खत्म नहीं हुआ है चात्रे एंटिये यानि नेशनल टेस्टिंग एजिंसी पर लगातार सवाल खड़े कर रहे हैं और सक्त कारवाई की मांग कर रहे हैं